असलाम लेकूम माई यूटूब फैमिली क्या हाल है आपका विवर्स आज मैं आपके लिए लाई हूँ इशा और्गैनिक स्किन केर प्रोडेक्ट का रिव्यूर इशा और्गैनिक के नाम से आप वाकिफ होंगे इस हर्जल्ट बहुत बेस्ट है यह अफोर्डेबल है और यह एक रिडियूस डार्क स्पोर्स के खतम करता है मारे पोर्ष को क्लीन करता है और इसका हम टेक्स्चर देखते हैं कैसा है आपको मैं दिखाते हैं वाइट कलर का इसका है क्रीमी टेक्स्चर इसको हम यूस करेंगे कि इसको हम 5-10 मिनट्स तख इसका मसाज करेंगे बोट लाइट फिंगर्स के साथ 10 मिनट्स पार आपने इसको रिमुव कर देना है अपने स्पंच से इसके बाद हम इसको मसाज क्रीम इसकी यूज करेंगे मसाज क्रीम में हैं विटमेंट ए विटमेंट ए विटमेंट सी एन वी फाइफ और यह हमारे हमारे डाक स्पोर्ट और एक्नी जो होती है उनको फतम करता है इनका मसाज मसाज करेंगे इसको भी हमने सी तरह लाइट फिंगर्स के साथ इसका मसाज करेंगे इसका मसाज करेंगे और हम इसका फिर रिजल्ट देखेंगे इसका टेक्स्टर बड़ा क्रीमी से बड़ा अच्छा टेक्च्च्चर है विशा और गैनिक का यह सेकेंड स्टेप्प हम कर रहे हैं मसाज करीम जिसमें अलमंड आयल विटमिन ई और भी इसके बाद हम इस पर इसका थर्ड स्टेप है जब फेस क्रब यह ब्लैक हैट्स को रिमूब करता है बलैक इन वाइट हैट्स को रिमूब करता है होट डेट स्किन को रिमूव करता है इसका टेक्ट्टर भी स्क्रीमी और वाइट फॉम में है और यह स्क्रबिंग में बहुत पार्टिकल्स बिल्कुल ना होने बराबर बहुत यह च्छा टेक्ट्चर है हम इसे 25 मिनट्स तक जो फॉर स्टेप से को कम्प्लीट कर सकते हैं वाइट स्क्रबिंग यह हमारे ब्लैक हैड्स वाइट को रिमूव करता है इसका मिसाज करना है तैन मिनट्स आपने इसका मिसाज करना है पर इसको आपने रिमूव कर देने पिर लास्ट में आ जाता है क्ले मास्क इसका यह मास्क है इसमें वीटमिन है और यह हर्बल एक्स्टेक इक्स्ट्राक्ट से बना हुआ है हमने मास्क को 15 मिनट तक रखना है जब तक ड्राय हो जाएगा ये उसके बाद भी हम इसे रिमूफ करेंगे ये क्ले मास्क है आपको एक थंड़क का अहसास होगा और इसकी खुश्बू बहुत अच्छी है जब ये ड्राय हो जाए तो आपने इसको इसके रिमूफ करेंगे ठीक है रिजल्ट इसका बहुत अच्छा है इशा और गैनिक्स प्रोडेक्ट का आप भी यूज कीजिएगा और बहुत ज्यादा अपोर्डेबल है हम लों के लिए अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग कर दो मेरी जिए.